हिंदू खत्म हो रहा था, हिंदू के लिए कोई भी नहीं।
पहले हो रहा था, मोदी जी ने जब से करा
अच्छा,
कांग्रेसी इतने कुत्ते हैं, इनको इतनी गालियां दो जितनी इनके माँ बाप का, सारे मुसलमान हैं।
है तब से। आप और कांग्रेस दोनों।
अच्छा, आप और कांग्रेस।
आप भी, आप भी मिली भगत है उसके साथ।
अच्छा,
शाहीन बाग का मुद्दा विकास के मुद्दे के आगे कुछ भी नहीं है।
ये हिंदू पॉपुलेशन कांग्रेस के लोग।
पॉपुलेशन दो मोहम्मदन्स बढ़ा रहे हैं।
अच्छा, कांग्रेस के लोग मुसलमान हैं,
बिल्कुल गंदे, इनका खानदान गंदा, भिखारी हैं। वो भिखारी बन के बैठ के अपने बच्चों को छोटे छोटे गोद में ड्रामा कर रहे हैं। उनको तो पैसा मिल रहा है, पाँच सौ हजार रुपया रोज का मिल रहा है, इसलिए वो मौज से बैठे हैं।
जी।
हमारे, मेरी बात सुनो, उग्रवाद फैलाने के लिए मांग है ना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS, मैं हूं सुनील राउत। इस वक्त मौजूद हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में जो दिल्ली में होने जा रही है। दिल्ली चुनाव के मद्देनजर ये उनकी पहली रैली है। शाहदरा में ये रैली हो रही है और आप देख सकते हैं कि किस तरह का क्राउड यहाँ पर मौजूद है। जिधर ही उधर भगवा ही भगवा नजर आ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कटआउट्स लगे हुए और हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं। आप देख सकते हैं कि एक तरफ से चारों ओर इन्होंने पगड़ी पहन रखी है, भगवा पगड़ी। इनसे भी हम बात करेंगे। जी, क्या शुभ नाम आपका?
कुमुद।
जी, खड़े हो जाइए सब लोग तो अच्छा लगेगा। कुमुद, कहाँ से आई हैं आप लोग?
शाहदरा जिला।
अच्छा, शाहदरा से ही आप बीजेपी के कार्यकर्ता हैं अच्छा, क्या है मुद्दे चुनाव में इस बार?
जी। इसमें मुद्दे हैं कि जो भी गरीब है, जो भी जरूरतमंद है, उनकी सारी जरूरतें पूरा की जाएगी।
पूरा करेंगे। जी बताएं, कहाँ से आए आप?
नवीन शाहदरा। नवीन शाहदरा।
अच्छा, शाहदरा से हैं आप भी, बीजेपी कार्यकर्ता हैं।
नवीन नवीन शाहदरा।
अच्छा, नवीन शाहदरा से आप?
शाहदरा जिला।
अच्छा, शाहदरा जिले, क्या मुद्दे हैं चुनाव में?
विकास का मुद्दा, मेन मुद्दा तो विकास का ही है।
विकास, ले, लेकिन हमें तो शाहीन बाग सुनाई दे रहा है।
शाहीन बाग का मुद्दा विकास के मुद्दे के आगे कुछ भी नहीं है।
जी,
देश का विकास होगा तो शाहीन बाग में बैठी महिलाओं को भी लाभ मिलेगा।
अच्छा, लेकिन वो तो कह रहे हैं हमको लाभ नहीं मिल रहा तब हम बैठे हैं।
आज उनको समझ में आ जाएगा कि लाभ मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
नहीं, ऐसा नहीं है। लाभ सबके लिए, किसी एक महिला के लिए नहीं है।
जैसे तीन तीन तलाक पे कर रहे थे ना वो लोग, और जब तीन तलाक का लाभ उनको प्राप्त हो गया, उनको पेंशन।
तो वो कह रहे हैं आप लोग समझाने जाइए उनको, आप जा नहीं रहे समझाने।
अभी हम लोग चुनाव में बिजी हैं, चुनाव हो जाएगा उसके बाद।
समझाया उसको जाता है, समझाया उसको जाता है। ये कहा है कि जो सोता है उसको जगाया जाता है, जगे हुए को कोई नहीं जगा सकता।
अच्छा,
इसलिए वो जान पूछ के विपक्षी लोगों ने बिठा रखा है,
उन्हें गुमराह किया जा रहा है।
नहीं तो वो गुमराह है तो आप समझाइए उनको।
अगर मुद्दे पे वो बात करेंगे तो उन्हें समझ आएगा सही क्या है गलत क्या है।
समझ आ जाएगा, समय आएगा, वो आठ तारीख के बाद अपने आप समझ आ जाएगा।
कौन आपको कौन गुमराह लगता है? ये एक सोची समझी चाल है, नहीं तो आप समझिए, आप एक समझिए, विपक्ष हम बता रहे हैं ना, विपक्ष की है।
अच्छा, किसकी किसकी चाल है ये, किसकी चाल जी?
तीन सौ सत्तर पे आप कुछ नहीं बोले, राम मंदिर पे आप कुछ नहीं बोले, सी ए ए जिसका मतलब नहीं है उनसे, उस पर आप बेफिजूल में बोल रहे हो।
कल तो योगी जी बोल रहे हैं कि ये दबा हुआ गुस्सा था, तीन सौ सत्तर और राम मंदिर का वो निकल रहा है।
ये कुछ भी नहीं है, ये खाली जो है ये दिल्ली का चुनाव खराब करने के लिए है,
देखिए ऐसा है, अगर वो बोल रहे तो कुछ भी बोल सकते हैं।
अच्छा,
कुछ नहीं है ये।
ये तो आप ये तो सबको पता है कि उन्होंने सी ए ए के विरुद्ध अपना सारा गुस्सा निकाल रहे हैं, ये हकीकत है।
जी।
लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि एन आर सी आ रही है, एन आर सी कोई नहीं आ रही है, सी ए ए है।
तो आप लोगों ने कोशिश नहीं की उनको जाके समझाने की?
जो बार कोशिश मैंने बताई ना, पहले मैंने बोला है,
भैया हमने सबको समझाया है,
जी।
सोते हुए लोगों को जगा सकते हैं।
दादी अम्मा हमारे साथ है एक। जी, कहाँ से आई हैं आप?
हम जी किशन नगर से। किशन नगर, हाँ जी, हाँ जी, देखने भी आए, उनकी स्पीच सुनने आए, हमें अच्छा लगता है।
अच्छा, किशन नगर से। क्या मोदी जी को देखने आए हैं? अच्छा।
हमारे देश में ऐसा कोई प्रधानमंत्री हुआ है जिन्होंने हमारे देश को उठाया है। हम हिंदू के हिंदू के सुरक्षा के लिए सब काम कर रहे हैं, बहुत नाइस बंदे हैं हमारे बेटे ना,
अच्छा, इससे पहले नहीं होती थी ऐसी बात?
कुछ भी नहीं, हाँ जी, अब मेरी बात सुनिए
कुछ भी नहीं।
जी जी जी।
ध्यान से। जब मोदी जी अमेरिका से आए थे, अमावस्या का दिन था, सारा देश जगमगाहट कर रहा था, इतने उन्होंने वर्क किया, उसके लिए हम ये बोलना चाह रहे हैं, अमावस्या को पूर्णिमा में बदलने वाले मोदी जी और उनके सभी साथी को हम इंडिया वाले और पूरा देश नमस्कार करता है, बारंबार अभिनंदन करता है मोदी जी का।
हाँ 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 हाँ। अच्छा,
हिंदू तो खत्म
देश के लिए इतना अच्छा,
क्या मुद्दे हैं चुनाव में, क्या मुद्दे हैं?
नहीं, जैसे हिंदू खत्म हो रहा था पहले, हिंदू खत्म हो रहा था, मोहम्मदन
हमारा कोई मुद्दा नहीं है, वो सब कुछ कर रहे हैं।
कहाँ हिंदू कहाँ खत्म हो रहा है?
इतना आ रहा था,
आ, हिंदू खत्म हो रहा था, हिंदू के लिए कोई भी नहीं।
पहले हो रहा था, ये मोदी जी ने जब से करा
अच्छा,
कांग्रेसी इतने कुत्ते हैं, इनको इतनी गालियां दो जितनी इनके माँ बाप का, सारे मुसलमान हैं, मुंडम है सारे।
है तब से
ये हिंदू पॉपुलेशन कांग्रेस के लोग
पॉपुलेशन दो मोहम्मदन्स बढ़ा रहे हैं।
अच्छा, कांग्रेस के लोग मुसलमान हैं?
बिल्कुल गंदे, इनका खानदान गंदा।
खुद ही कांग्रेस खुद ही बहुत बड़ी वो है दोनों।
आप और कांग्रेस दोनों,
अच्छा, आप और कांग्रेस।
आप भी आप भी
अच्छा
आप भी
मिली भगत है उसके साथ।
जी जी।
बारे हमारा हमारे देश का बेड़ा गर्क करवा दिया उन्होंने
तो सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ?
ना, कुछ नहीं हुआ हमारे लिए। मोदी जी सब कुछ है हमारे लिए, हमारे बेटे के समान है। हम
पे आता है ना, वो उसको जो है ना सीट का ही हो जाता है, इतनी ज्यादा मतलब
हाँ
ये सिर्फ हमें डराते हैं, ये डरा के
हाँ हाँ। आप आप बुजुर्ग हैं, आपकी बात लोग सुनेंगे। शाहीन बाग में जो महिलाएं बैठी उनको क्या कहेंगी, क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
उनको ये संदेश देना चाहिए कि यहाँ से उठ जाओ, उठ जाओ, वरना ऐसा का, का, कार्य करेंगे ये एक ही अगर चाहे ना एक दिन में उठा सकते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। क्यों नहीं उठा रहे हैं?
अभी नहीं उठा रहे, वो देख रहे हैं, इनकी वेट कर रहे हैं भाई ये शायद सीधे हो जाएं।
अच्छा, चुनाव हो जाए फिर उठाएंगे।
नहीं, चुनाव से पहले अपने आप
उठ जाएंगे, हमें उठाने की जरूरत नहीं है, अपने
अच्छा,
हमें जाने की जरूरत है।
आप उठ जाएंगे।
वो तो हराम की कमाई खा रहे हैं, उनको पैसा मिल रहा है, रोटियां मिल रही है फ्री के, भिखारी हैं, मिल रहे हैं,
नहीं वो कह रहे कि नहीं मिल रहे पैसे हमको।
झूठ बोलते हैं ना, एक्चुअल में कोई प्रूफ नहीं है ना हमारे पास।
भिखारी है, भिखारी है, भिखारी भिखारी हैं।
अच्छा
वो भिखारी बन के बैठ के अपने बच्चों को छोटे छोटे गोद में ड्रामा कर रहे हैं
अच्छा।
छोटे बच्चे
हमारे लिए।
नहीं, लेकिन इतनी ठंड है, इतनी सर्द में महिलाएं बच्चों के साथ बैठी है।
लेके जा रहे हैं ये बताओ।
क्यों बैठी है, मत बैठे ना। वो हमारे, हमने उनको थोड़ी बार न्योता भेजा, मोदी जी ने न्योता भेजा, बैठो।
अच्छा नहीं, उनकी मांग है कुछ, वो कह रहे कि मांग है हमारी, मानी।
मांग क्या है हमारे, मेरी बात सुनो, उग्रवाद फैलाने के लिए मांग है ना।
अच्छा,
अब नागरिकता कानून हो रहा है इसलिए उनको दर्द हो रही है।
बताओ, जब जनधन योजना चल रही थी है, उस टाइम पे जो है इन लोगों के पास आधार कार्ड और प्रूफ कहाँ से आ रहे थे?
हम्म
अब जब आप बोल रहे हो कि जो है नागरिकता के लिए होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, तो कहते हैं गरीब जनता जो हमारे पुश्तों बुरा मतलब पुराने थे,
नहीं, उनको कोई अगर बरगला रहा है, उनको डरा रहा है, तो आपको नहीं लगता कि सरकार का काम है उनका भ्रम दूर करें?
कर तो रही है, लेकिन वो विश्वास तो करे, विश्वास नहीं कर रहे ना,
भरम भरम दूर कर तो रही है, मोदी जी कर रहे हैं, हर जगह स्पीच दे रहे हैं भाई ना तुम्हें मुसलमानों को कोई डर नहीं। वो सुने भी तो था, उनको तो पैसा मिल रहा है, पाँच सौ हजार रुपया रोज का मिल रहा है, इसलिए वो मौज से बैठे हैं,
हाँ जी,
नहीं है ना वो लोग, बात वो है, हाँ
वो बात सुनते ही नहीं है।
अच्छा, समझ नहीं रहे हैं।
हाँ ना।
समझ नहीं रहे लोग।
तो ये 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 राय है, बहुत गुस्सा है लोगों में, कह रहे कि शाहीन बाग को लेकर खास तौर पर कि शाहीन बाग में जो लोग बैठे हुए हैं वो नाजायज तौर पर बैठे हुए, बेजा तौर पर बैठे। लेकिन आप पीछे देख सकते हैं कि हुजूम लगा हुआ है और सब केसरिया साफे में दिख रहा है, यहाँ भगवा में माहौल दिख रहा है, हर तरफ यही यही नजर आ रहा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए महिलाएं आई है। हमने कुछ से पूछा तो उन्होंने कहा कि वो बीजेपी की कार्यकर्ता नहीं है, मोदी की फैन है। तो ये यहाँ का नज़ारा है, आप देखते रहिए VK news. शुक्रिया।